तारीख ती 24 दिसंबर शाम की लगभग साड़े चार बजे थे। निपाल की राजधानी काठ मांडू की त्रिभुवन अंतरराष्ट्री एरपोर्ट से इंडियन एरलाइन्स फ्लाइट संख्या IC814 ने काठ मांडू से दिल्ली के लिए उडान भरी। विमान में 24 विदीशी नागरिक सहीत 178 यात्री और 11 क्रू मेंबर्स शामिल थे। मौका क्रिस्मिस का था, निया साल भी कुछ साथ दिन दूर था, इसलिए लोगों में खुशी थी। शाम के पाँच बचकर 30 मिनट पर इस फ्लाइट ने भारत के हवाईक शेतर में प्रिवेश किया। इससे पहले की या उडान दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतरास्ट्रे हवाई एड़े पर उतर थी। जहाज में पाँच आतंक वादियों ने हवा में अपने बंदूखे लहरा दी और प्लेन को हाईजयक कर लिया। इन अपरहन करताओं में से सबसे पहले मुखोटा पहने एक नाटा सा आतंक वादी अपनी सीट से उठा और उसने विमान को उड़ाने की धमकी दी। जबरं कॉक्पिट में गुस गया और पाइलेट की कनपटी पर पंदूख रखकर बुला कि विमान को पश्चन दिशा की और मोड लो। आतंक वादियों ने विमान में बैठे बच्चों को बड़ों से अलग कर दिया और उनकी सीट बदल दी। इसे के साथ लाल मास्क पहन ग्रेनेड, पिस्तॉल और चाकू से लेस चार अन्य आतंक वादी विमान में अलग लग जगें तैनात हो गए। आतंक वादियों ने विमान के कॉक्पिट में बैठे पाइलेट से विमान को लाहौर ले जाने के लिए कहा। कैप्टन ने बड़ी चतुराई के साथ कहा कि विमान में लाहौर जाने लाइक इंधन नहीं है। कैप्टन देवी शरण से एक आतंक वादे ने पूछा कि विमान में कितना तेल है। ये दिल्ली के अलावा कहां जा सकता है। इसके जवाब में उन्ने कहा कि मुंबई और एहमदाबाद तक ही विमान जा सकता है। ये तक भारत सरकार को ये नहीं पता था कि विमान का अपहरण हो चुका है। बड़ी चतुराई के साथ कैप्टन शरण ने आतंक वादियों के निजर से बचते हुए एक एमिर्जनसी ट्रांसकॉंडर दबाया। इससे भारतिय एर ट्रैफिक कंट्रोलर समझ गए कि विमान IC814 का अपहरण हो गया है। जल्दी ये बावत जानकारी भारत सरकार को दे दी गई। कॉक्पिट में कैप्टन आतंक वादियों से इस बात पर उलज रहे थे कि विमान पाकिस्तान न ले जाया जाए। कैप्टन चरण विमान को भारत से दур पाकिस्तान नहीं ले जाना चाहते थे। पर किसी भी कीमत पर उसे भारत में कहीं भी उतारने को तयार थे। इस बारे में उन्हें अतंक वादियों को बता दिया था। वहीं पाकिस्तान इस बात को लेकर चिंते था कि एक हाईजैक्ट भारतिय प्लेन उनके ख्षेतर में नहीं उतरना चाहिए। इसलिए लाहूर एर ट्रैफिक कंट्रूल ने विमान को लाहूर में उतरने की अजाज़त नहीं दी। साथ ही उसने अपने विमानों के लिए भी अपनी हवाई सीमों बंद कर दी। कैप्टन को इसका फायदा मिला। उन्होंने विमान की गती 40% तक कम कर दी। तकि विमान को जमीन पर उतारने में समय लगे। उन्हें उमीद थी कि विमान को या तो दिली या अमरित सर में उतार जाएगा। इस समय तक विमान में तेल काफी कम हो चुका था। जल्दी विमान को किसी एरपोर्ट पर उतारना जरूरी हो गया था वरना ये विमान कभी भी क्रैश कर सकता था। ऐसे में विमान के पाइलेट ने आतंकवादियों से कहा कि वो उन्हें विमान को उतारने की इजाज़त दे। आतंकवादी जल्दी इस बात पर राजी हो गए और विमान को तेल भरने के लिए अमरित सर में उतारने की इजाज़त मिल गई। लेकिन नई दिल्ली में आगे की रणनीती पर काम कर रहे प्रधानमंत्री की अधक्षता वाले आतंकवादी रूधी क्राइसिस मैनेजमेंट गुरूप ने पंजाब पुलिस को विमान में घुसने की इजासत नहीं दी। दिल्ली से उन्हें कहा गया कि एनस्जी की टुकडी अमरिस्फिर की और निकल चुकी है उनका इंतिजार किया जाए वही विमान में तेल भरने में भी काफी समय गुजारा गया उमीद थी कि जल्द ही एनस्जी की टुकडी स्तिथी संभाल लेगी देरी देखकर आतंकवादी भी अपना आपाग हो रहे थे आतंकवादीों का डर था कि भारती सुरक्षा बल विमान में घुसने की तैयारी कर रहे है उन्होंने विमान से बिना तेल भरे ही विमान को उड़ाने के लिए कहा लेकिन कैप्टन अपनी बात पर अड़े रहे कि विमान में तेल नहीं है आत पिन खून से लत-पत हालत में पड़े थे विमान के इंजीनियर जगिया इस खौफनाक मंजर को देख काप उठे उन्होंने कैप्टन से कहा कि आतंकवादी लोगों को मार रहे हैं आतंकवादीों ने कैप्टन से कहा अगर जहाज नहीं उड़ा तो वे सब को मार देंगे जल्दी आतंकवादीों ने यात्रियों को मारने के लिए उल्टी गिनती शुरू कर दी। कैप्टन समंजस में थे उन्हें एटियस से कोई मदद नहीं मिल पा रही थी। उन्हें नहीं पता था कि विमान से बाहर क्या रणनी थी तैयार की जा रही है। उन्हें इस बारे म करती एक घंटे से भी कम समय में विमान ने दोबारा लाहूर के लिए उडान भर ली। हवाइडे पर सुरक्षा दिकारियों से कहा गया कि बाउजर के साथ स्नाइपर को ले जाकर जहाज के टायर को उड़ा दिया जाये लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। बहरहाल विमान के अमर वादियों के नाम थे इबराहिम अतहर, शाहिद अक्तर सईद, सनी अहमद काजी, मिस्त्री जहूर इबराहिम और शाकिर। इन सबी आतंकियों का संबंद आतंकवादी संगठन हरकत उलमुजाहुद्दीन से था। अब रात हो चुकी थी जल्दी विमान भारत की सीमा से प ट्रेफिक कंट्रोल ने एरपोर्ट पर नेविगेशन और रनवे दिखाने वाली सभी लाइट बंद कर दी। इस से विमान को लाहूर में उतार पना और भी मुश्किल हो गया। एदर विमान में इंधन लगबग खत्म हो चुका था। ऐसे में पाइलेट ज़्यादा देर तब पता चला कि असल में वो एक रूड है। ऐसे में ततकाल जहाज को फिर उपर ले जाया गया। अब तक लाहूर एटी सी समझ चुका था कि जहाज को उतरने की अनुमती नहीं दी गई तो वो क्रेश हो सकता है। ऐसे में लाहूर एटी सी ने रनवे की लेड जला दी औ पता जहाज फिर से अपने अंजान सफर की और निकल पड़ा। अब आतंक वादी चाहते थे कि विमान को अफगानिस्तान की काबूल ले जाया जाए। रात में काबूल में विमान उतारने की कोई विवस्था नहीं थी। ऐसे में आतंक वादियों ने सेंगत अरब अमिरा के दुबई में विमान को ले जाने का आदेश दिया। आखिरकार अंधेरी रात में विमान दुबई के रनवे पर उतर गया। यहां दुबारा से भारत सरकार के पास एक मौका था वो कमांडो ओपरेशन कर यात्रियों को सुरक्षित निकाल सकती थी। इस बारे में भारत सरकार ने दुबई की अथौरटी से संपर किया और उन्हें सैन ने ओपरेशन के लिए राजी करने ही कोशिश की। यहां आतंक वादियों में दुबाराय से विमान में तेल भरवाने का दबाव बनाया। ऐसे में दुबई अधिकारियों ने आतंक वादियों को तेल और भ बहरहाल इंदन भरने के बाद IC 814 फिर से उड़ गया। अब तक सुबह ओचुकी थी 25 दिसंबर को विमान अफगानिस्तान के देक्षिन में पाकिस्तान सीमा के पास कंधार में उतर गया। जल्दी ही विमान को चारों और से टोयोटा ट्रकों में सवार हतियार बन तालिबान लड़कों ने गहेर लिया। तालिबान ने उस जहाज को भारतिय सुरक्षावलों से सुरक्षा परदान कर रहे थे। उस दोर में अफगानिस्तान पर तालिबान का शाशन था। वांकि तालिबानी हुकूमा दुनिया में अपने नाम का खौफ बैठाने की जुगत में ल इस बाबत जल्दी तालिबान के नेताओं से संपर्क साधा गया। अपहरन करताओं ने तिहाड में बंद आतंगवादी मौलाना मसूद अजर की रहाई की मांग रखी। साथी उन्होंने कश्मीरी अलगावबादी सज्जाद अफगानी का शव और करोणों डॉलर की फिर जल्दी अपहरन करताओं ने सज्जाद अफगानी के शव और रुपाय को लेने की अपनी मांग छोड़ दी। हलाकि वे अभी भी मौलाना के साथ 35 अन्य आतंक वादियों की रिहाई चाहते थे। को छोड़ने के समझाओते पर राजी हुई। छोड़े जाने वाले तीन खोखार आतंक वादियों में हरकतल मुजाहिद दीन का सरगना मौलाना मसूद अजर था। दूसरा आतंक वादी लंडन स्कूल ओफ एगोनोमिक्स में पढ़ा ब्रिटिश नागरेक और मसूद अज इसे कश्मीर में विदेशी नागरिकों के अपहरण के आरोप में गिरिफतार किया गया था। तीसरा आतंक वादी अलुमर मुजाहिद दिन आतंकी संक्ठन का मुख्य कमांडर मुच्ताक अहमद जरगर था। विमान को अपहरण करने के आठ दिन बाद 31 दिसम्बर को सभी तीन आतंक वादियों को पहले दिल्ली फिर विशेश विमान से कंधार ले जाया गया। कंधार पहुंसते ही सभी आतंक वादी एरपोर्ट पर खड़ी गाडियों से रवाना हो गया। और इधर IC 814 के सभी बंदों को चोड़ दिया गया। तो ये थी विमान संक्या IC 814 के पहरण की कहानी। क्या इन आतंक वादियों को छोड़ने का भारत सरकार का फैसला सही था या गलत। हमें कॉमेंट में जरूर बताईए।